Hi students, welcome back to my channel. आज के इस वीडियो में 500 Phrasal Verb का Lecture-3 करेंगे, जिसमें हम लोग 20 new Phrasal Verb पढ़ेंगे। जैसे कि आप लोग को पता होगा, हम लोग ऑलरेडी दो लेक्चर खत्म कर चुके हैं। That means हम लोग अब तक 40 Phrasal Verb खत्म कर चुके हैं। आज हम लोग का सेशन 3 या फिर Lecture-3 होगा, जिसमें हम लोग 20 new Phrasal Verb देखेंगे। I hope आप लोग को पीछे का सेशन बहुत अच्छा लगा होगा। अगर आप लोग को पीछे का सेशन बहुत अच्छा लगा है तो फिर आप लोग ये सेशन भी एंड तक देखिए, ताकि इसका पूरा फायदा आपको। तो फिर चलिए आज के सेशन को शुरू करते हैं। आज के सेशन का हमारा पहला Phrasal Verb क्या है? कॉम ऑफ। क्या है? Come of. That means what? Belongs to. That means be the result of, या फिर परिणाम होगा। ये दो चीज होगा, ये एक और उसके साथ ये दो। कॉम ऑफ मीन्स यानी कि बिलोंग्स टू, यानी कि आप किस फैमिली से या फिर किस घर से बिलोंग्स करते, यानी कि किस समाज से आते हैं या किस परिवार से आते हैं, उस, उस जगह पे हम लोग कॉम ऑफ का यूज करेंगे। साथ ही साथ बी द रिजल्ट ऑफ, यानी कि आप एक काम करो, एंड ऑफ द डे उसका रिजल्ट क्या आता है, हम लोग उसी जगह पे भी कॉम ऑफ का यूज कर सकते हैं। यानी कि ये दो जगह पे यूज हो सकता है और मैं एग्जाम्पल के थ्रू आपको ये दोनों चीज क्लियर करवा दूंगा। जैसे कि पहला एग्जाम्पल आप लोग देख लीजिए, यहाँ पर क्या है, Jagdish comes of a noble family, यानी कि जगदीश किस फैमिली से बिलोंग्स करता है, यानी कि एक नोबल फैमिली, यानी कि बहुत अच्छा फैमिली से वो बिलोंग्स करता है, यानी कि वो कहाँ से आता है, बिलोंग्स करता है, या फिर कॉम्स ऑफ यानी कि वो बहुत अच्छे फैमिली से बिलोंग करता है, हम लोग ऐसे बोल सकते हैं, ठीक है। और सेकंड एग्जाम्पल क्या है, आप इसी एग्जाम्पल के जैसे और एक मैं picture लगाया हूँ जिससे आपको ये कॉम ऑफ का मीनिंग क्लियर हो जाएगा। जैसे कि आप लोग देख सकते हैं ये कौन है, सैफ अली खान है और उनके साथ ये उनका बेटा है और उनके बेटी और साथ ही साथ उनका छोटा बेटा। ये लोग क्या है, ये लोग रॉयल फैमिली से बिलोंग करते हैं। हम लोग क्या बोल सकते हैं, फैमिली, यानी कि ये रॉयल फैमिली से बिलोंग करते हैं, ठीक है। तो फिर I hope आप लोगों को ये पहला चीज़ पता चल चुका होगा। तो फिर हमारा सेकंड क्या है example, that's what comes of not listening, sorry यहाँ पे एन तो छूट गया है, लिसनिंग लिखा है, listening, that's what comes of not listening to my advice, यानी कि ये आदमी क्या कर रहा है, अगर आप मेरे एडवाइस नहीं मानोगे तो वैसा ही घटेगा, यानी कि उसका रिजल्ट वैसा ही होगा। यानी कि एक person, person A person B को कुछ एडवाइस दे रहा है और पर्सन बी उस पर अमल नहीं कर रहा है या फिर उस पर एक्ट नहीं कर रहा है, तो एंड ऑफ द डे क्या होता है, पर्सन बी सफ़र होता है। क्या होता है, सफ़र होता है, यानी कि उसको प्रॉब्लम में, वो प्रॉब्लम में फंसता है। तो पर्सन ए उसको क्या बोलता है, पर्सन ए उसको बोलता है अगर तुम मेरा बात नहीं मानोगे वो तुम्हारा रिजल्ट वही होगा, यानी कि कम ऑफ, यानी कि तुम जो काम करो उसका कम ऑफ क्या होगा या फिर रिजल्ट क्या होगा, कुछ गलत ही होगा, ठीक है। I hope आप लोग को ये पता चल चुका होगा। तो फिर हम लोग नेक्स्ट Phrasal Verb की तरफ चलते हैं।
नेक्स्ट Phrasal Verb हमारा क्या है, डाई डाउन। क्या है, डाई डाउन, यानी कि धीरे धीरे मरना, हम लोग ऐसे मान सकते हैं, यानी कि ग्रेजुअली डिसअपियर या फिर बिकम, बिकम लेस स्ट्रॉन्ग, यानी कि धीरे धीरे डिसअपियर हो रहा है वो चीज़, या फिर धीरे धीरे क्या हो रहा है, वो, वो धीरे धीरे घट रहा है, यानी कि उसका बल घट रहा है, हम लोग मान सकते हैं। आप लोग इस एग्जाम्पल के माध्यम से ये जान सकते हो। The fire was beginning to die down, यानी कि फायर क्या कर रहा है, हम लोग इस picture में देखेंगे, यहाँ पर, यहाँ पर आप लोग देख सकते हैं, यहाँ पर पूरा फायर लगा था मगर ये धीरे धीरे कम रहा है, यानी कि क्या हो रहा है, धीरे धीरे फायर का इंटेंसिटी घट रहा है, यानी कि कम हो रहा है, यानी कि डाई डाउन, यानी कि ग्रेजुअली वो फायर धीरे धीरे डिसअपियर हो रहा है, हम लोग मान सकते हैं। ठीक है, यहाँ पर देख लीजिएगा, the fire was beginning to die down, यानी कि वो धीरे धीरे या ग्रेजुअली डिसअपियर हो रहा है। क्या हो रहा है, फायर हो रहा है। आप लोग इस एग्जाम्पल और इस picture के माध्यम से इसे याद रख सकते हैं। ठीक है, तो फिर हम लोग नेक्स्ट Phrasal Verb की तरफ चलते हैं। नेक्स्ट Phrasal Verb हमारा क्या है, ड्रॉप आउट। क्या है, ड्रॉप आउट। ड्रॉप आउट का मीनिंग क्या है, leave in the middle of something, यानी कि आप किसी चीज को आधे में ही छोड़ के चले जाने को क्या बोलते हैं, ड्रॉप आउट बोल सकते हैं। यानी कि आप कुछ काम कर रहे हो कंटिन्यूसली, उसे आधे में छोड़ के जाने को हम लोग क्या बोलेंगे, ड्रॉप आउट बोलेंगे। ठीक है, जैसे कि किसी चीज को बीच में छोड़ने को हम लोग ड्रॉप आउट बोल सकते हैं। यानी कि the company had to drop out of the deal due to rising cost, यानी कि एक कंपनी है, एक्स कंपनी है, वो वाई कंपनी के साथ डील कर रही थी, मुझे इतना पैसा दो मैं तुम्हारे लिए ये काम करूंगा, या फिर उनके बीच कुछ डील हो रहा था। अब वाई कंपनी क्या किया, वो बहुत चार्जेस लगाने लगा, यानी कि वो कॉस्ट उसे बहुत लगाया गया, मतलब, मतलब क्या होगा, ये वाई कंपनी उसको बहुत कॉस्ट, वाई कंपनी उससे बहुत कॉस्ट खींच रहा है, यानी कि वो डिमांड कर रहा है, इसलिए एक्स कंपनी क्या किया, वो प्लान को ड्रॉप आउट कर दिया। किस लिए ड्रॉप आउट किया, क्योंकि वाई कंपनी उससे बहुत ज़्यादा डिमांड कर रहा था, या फिर बहुत ज़्यादा एक्स कंपनी के ऊपर बहुत ज़्यादा कॉस्टली बर्डन पड़ रहा था, यानी कि जब ये उसके साथ एक्स और वाई बिजनेस करेंगे तो एक्स को इतना फ़ायदा नहीं होगा, इसलिए एक्स क्या किया, वो प्लान से ड्रॉप आउट कर लिया, यानी कि पीछे हट गया या फिर आधे रास्ते में ही छोड़ दिया। जैसे कि आप लोग इस महान व्यक्ति को देख सकते हो, ये कौन है, बिल गेट्स है। ये इन्होंने क्या किया था, ये क्या लिख रहे हैं, I was a school college drop out and failed many times, यानी कि इन्होंने क्या किया था, इन्होंने जो स्कूल में जब पढ़ा था या फिर कॉलेज में, वो आधे में ही छोड़ दिया था, यानी कि ये पूरा एजुकेशन कंप्लीट ही नहीं किए थे। तो इन्होंने आधे में छोड़ने को हम लोग क्या, आधे में जो चीज़ छोड़ा जाता है हम लोग को उसको, हम लोग उसको क्या बोलेंगे, ड्रॉप आउट, यानी कि drop out in the middle of doing something. ठीक है, तो फिर हम लोग नेक्स्ट Phrasal Verb की तरफ चलते हैं। नेक्स्ट Phrasal Verb हमारा क्या है, कोप विद, यानी कि मैनेज विद, यानी कि निपटना। ठीक है, आप लोग इस एग्जाम्पल के माध्यम से और picture के माध्यम से जान सकते हो। Maya is struggling to cope with the heavy workload in her office. मान लीजिए ये माया है, दिस गर्ल इज माया, यानी कि ये क्या करे, ये बोल रही है Maya is struggling to cope with, यानी कि माया क्या करे, उसके पास लॉट ऑफ वर्कलोड है या फिर वो बहुत बहुत बिजी दिख रही है, वो उसके, क्योंकि उसके पास बहुत वर्कलोड है, यानी कि उसके पास बहुत सारा ऑफिस का काम है, इसलिए वो क्या कर रही है, माया इज स्ट्रगलिंग टू, यानी कि माया ठीक से वो कोप अप का मतलब, कोप विथ का मतलब क्या है, वो मैनेज नहीं कर पा रही है। Maya is struggling to cope with the heavy workload in her office, यानी कि उसके ऑफिस में जो बहुत ज़्यादा वर्क्स है वो उसे ठीक से मैनेज नहीं कर पा रही है, ठीक है, यानी कि वो स्ट्रगल कर रही है। हम लोग ऐसा मान सकते हैं वो जब एडजस्ट कर रही है मगर वो क्या कर रही है, काम को ठीक से नहीं कर पा रहे, उसी काम को मैनेज करने में उसको बहुत मुश्किलात हो रही है, ठीक है। तो फिर हम लोग नेक्स्ट Phrasal Verb की तरफ चलते हैं। नेक्स्ट Phrasal Verb हमारा क्या है, डू विदाउट। क्या है, डू विदाउट, यानी कि मैनेज विदाउट, यानी कि आप उस एक चीज़ होगा आप जिसके बिना काम ही नहीं कर सकते, यानी कि जिसके बिना रह नहीं सकते या फिर काम नहीं कर सकते, हम लोग उसी जगह पे ये चीज़ का Phrasal Verb का यूज करेंगे, यानी कि क्या बिना करना, एक चीज़ के बिना आप कुछ काम नहीं कर पाते हो। That means in his work he can not do without a computer, यानी कि मान लीजिए ये एक्स पर्सन है, ये ग्राफिक डिजाइनर है, क्या है ये graphic designer, graphic graphic designer लोगों को कंप्यूटर मस्ट इंपॉर्टेंट है, मतलब उनके लिए एक टूल है, नहीं तो कहाँ पे डिज़ाइन करेंगे हम लोग, वो तो हाथ में तो डिज़ाइन नहीं करेंगे ना, वो तो कंप्यूटर में उनका काम होता है। ये क्या आदमी क्या कर रहा है, इसके लिए ये कंप्यूटर के बिना जी नहीं सकता, यानी कि इन हिज वर्क, यानी कि ये जो काम कर रहा है he can not do without a computer, यानी कि he can not do without a computer means यानी कि वो कंप्यूटर के बिना काम कर ही नहीं सकता। कैसे करेगा, कंप्यूटर तो उसको चाहिए, नहीं तो वो ग्राफिक डिजाइन कैसे कर पाएगा, ठीक है। आई होप आप लोग को ये पता चल चुका होगा। तो फिर हम लोग नेक्स्ट Phrasal Verb की तरफ चलते हैं। नेक्स्ट Phrasal Verb हमारा क्या है, बियर अवे। क्या है ये bear away, that means win होता है, यानी कि जीतना, ठीक है। जैसे कि Jack bore away the first prize in the painting competition, आप लोग इसे जैक मान सकते हो, इसका नाम, this guy's name is Jack, यानी कि इसने क्या किया, ये जीता है इस पेंटिंग के वजह से, जो पेंटिंग कंपटीशन हुआ था उसमें ये फर्स्ट आया है। क्या है, फर्स्ट आया है, यानी कि ये बोर अवे, यानी कि ये विन किया है। जैक विन या won the first prize in the painting competition, ठीक है। आई होप आप लोगों को ये समझ में आ गया होगा। तो फिर हम लोग नेक्स्ट Phrasal Verb की तरफ चलते हैं। नेक्स्ट Phrasal Verb हमारा क्या है, कॉल ऑफ। क्या है, कॉल ऑफ, यानी कि सस्पेंड और गिव अप, यानी कि परित्याग करना, यानी कि आप किसी चीज़ को छोड़ रहे हो या आप द मैनेजमेंट, या फिर आप लोग अबैंडन भी लिख सकते हो। क्या है, अबैंडन, यानी कि गिव अप भी लिख सकते हो। The management has officially asked the workers to call off their strikes, यानी कि यहाँ पर आप लोग इस picture के माध्यम से देख सकते हो, ये मैनेजमेंट से आदमी है, ये लोग क्या किए, जो लिटिल बिट वर्कर्स है ये लोग क्या करें, स्ट्राइक कर रहे हैं। मैनेजमेंट क्या कर रहा है, मैनेजमेंट ऑफिशियली मैनेजमेंट से ऑर्डर आया है कि आप लोग अपना जो स्ट्राइक कर रहे हो उसे कॉल ऑफ कर दीजिए, यानी कि सस्पेंड कर दीजिए या फिर अबंडन कर दीजिए या फिर गिव अप कर दीजिए, ठीक है। यानी कि वो जो आप काम कर रहे हो आप उसको परित्याग कीजिए, यानी कि यहाँ पर जो लोग क्या कर रहे हैं, यहाँ पर लोग स्ट्राइक कर रहे हैं, उन लोग को स्ट्राइक परित्याग करने के लिए मैनेजमेंट उसको ऑफिशियली रिक्वेस्ट या फिर ऑर्डर दे रही है। ठीक है, I hope आप लोग को ये पता चल चुका होगा। तो फिर हम लोग नेक्स्ट Phrasal Verb की तरफ चलते हैं। नेक्स्ट Phrasal Verb हमारा क्या है, कास्ट अवे, यानी कि थ्रो अवे एज यूजलेस, यानी कि फेंकना, यानी कि आप किसी चीज़ को यूजलेस चीज़ जैसा फेंक रहे हो, यानी कि आपको और नहीं लग रहा है वो आपके यूज़ में वो चीज़ आएगा, यानी कि आप उसे थ्रो अवे यूजलेस, यानी कि आपको वो ज़रूरत के सामान नहीं है, आप इसे इस तरह उसे फेंक रहे हो। ठीक है, जैसे कि आप लोग इस एग्जाम्पल के माध्यम से देखिए, do not cast away the used books, यानी कि आप लोग मत ये मत काम कीजिएगा। अगर आपका कोई क्लास में आप, अगर आप इलेवेंथ पढ़, पढ़ते हो या फिर ट्वेल्थ में पढ़ते हो या आपका छोटा भाई या बहन पढ़ता होगा, अगर उसका जब एग्जाम खत्म होता है आप लोग आप लोग उस बुक्स को फेंकिए मत या फिर रद्दी वाला को मत बेचिए। ठीक है, रद्दी वाला को मत मत बेचिए। कोई नीडी होगा, कोई नीडी पर्सन होगा, यानी कि कोई बुक नहीं खरीद पाता या फिर अफोर्ड नहीं कर सकता, आप लोग उसे वो बुक डोनेट कर सकते हैं। ठीक है, जैसे कि आप लोग ये picture देख लीजिए, यहाँ पे डोनेट बुक का साइन दिया गया, यानी कि आप अपने सिलेबस खत्म होने के या फिर आपने अपना क्लास अगर ख़त्म कर लिया, आप उस बुक को सिंपली किसी को डोनेट कर सकते हैं। आप, आप लोग उसको कास्ट अवे यानी कि थ्रो अवे यूजलेस मत कीजिएगा। ठीक है, I hope आप लोग को ये समझ में आ गया होगा। तो फिर हम लोग नेक्स्ट Phrasal Verb की तरफ चलते हैं। नेक्स्ट Phrasal Verb हमारा क्या है, पुट डाउन। क्या है, पुट डाउन, यानी कि डिस्ट्रॉय और डेमोलिश, यानी कि आप किसी चीज़ को डिस्ट्रॉय कर रहे हो या फिर डिमोलिश, यानी कि उसे वेस्ट कर रहे हो, यानी कि नष्ट करना। ठीक है, small crowd attempted to pull down a statue, यानी कि ये फिर जो स्मॉल क्राउड से, यानी कि छोटे छोटे क्राउड है या फिर कुछ लोग कुछ लोग मिलके क्या करें, ये स्टैचू को तोड़ने के लिए चाह रहे हैं, यानी कि डिमोलिश या डिस्ट्रॉय कर रहे हैं। ठीक है, I hope आप लोग को ये दोनों को मिला के इसे अच्छे से याद रख सकते हो। मैं जो लेक्चर ले रहा हूँ उसका पीडीएफ मैं अपने टेलीग्राम चैनल में दे दिया हूँ और टेलीग्राम चैनल का लिंक मैं डिस्क्रिप्शन में दे दिया हूँ, आप लोग वहीं से जाके टेलीग्राम में ज्वाइन कर सकते हैं। साथ ही साथ इस ये सब चीज़ का मैं पीडीएफ वहीं पे डालता हूँ, यानी कि टेलीग्राम में अवेलेबल है, आप लोग वहीं से डाउनलोड करके अपना नोट बना सकते हैं। ठीक है, I hope आप लोग को ये सब समझ में आ गया होगा। तो फिर हम लोग नेक्स्ट Phrasal Verb की तरफ चलते हैं। नेक्स्ट Phrasal Verb हमारा क्या है, वाइप अवे। क्या है, रिमूव, यानी कि हटाना। ठीक है, वाइप अवे मतलब रिमूव या हटाना। जैसे कि आप लोग देख सकते हैं, you must wipe away the blood with the damp cloth to make it less visible, यानी कि ये क्या कर रहा है, ये बोल रहा है आप लोग को क्या करना चाहिए, यहाँ पे जो ब्लड्स, ये ब्लड्स के छींटा जो गिरा है, आप लोग damp damp cloth, that means थोड़ा क्या होगा, पानी में डूबा हुआ होगा, उस क्लॉथ से अगर आप उसे साफ करोगे ये लेस विजिबल होगा या फिर ये साफ हो जाएगा। ठीक है, अगर मतलब सूखा सूखा क्लॉथ से इसे अगर वाइप आउट वाइप आउट करोगे वो इतना मतलब अच्छे से साफ नहीं होगा। आप लोग डैम्प क्लॉथ से अगर करोगे वो साफ होने का बहुत चांसेस है। ठीक है, I hope आप लोगों को ये समझ में आ गया होगा। तो फिर हम लोग नेक्स्ट Phrasal Verb की तरफ चलते हैं।
नेक्स्ट Phrasal Verb हमारा क्या है, वर्कआउट, यानी कि सॉल्व द प्रॉब्लम। क्या है, सॉल्व द प्रॉब्लम, यानी कि समस्या का समाधान करना। क्या करना, समस्या का समाधान करना, यानी कि we need to work out the sitting arrangement for the marriage ceremony. We need to work out the sitting arrangement for the marriage ceremony. जैसे कि आप लोग देख सकते हैं इस मैरिज हॉल में या फिर बैंक्वेट में एक मैरिज फंक्शन चल रहा है। जैसे कि आप लोग देख सकते हैं ये लोग क्या किए, कोई चेयर यहाँ पे लाके डाल दिया है, कोई यहाँ पे, मतलब वो डिसअरेंजमेंट कर दिए हैं ये लोग। अभी क्या है, जब सीजन होता है, मतलब जब मैरिज का सीजन होता है, एक एक बैंक्वेट हॉल में एक मैरिज खत्म होगा, साथ ही साथ अगले दिन और एक मैरिज होगा, या फिर दोपहर को एक खत्म होगा, रात को एक होता है। यानी कि होटल के जो बॉयज़ काम करते हैं, ठीक है, ये जो साफ सफाई काम करते हैं, आप उनके पॉइंट ऑफ व्यू से ये सोचिए, यानी कि उनके बीच में ये बातचीत चल रहा है। वो लोग क्या बोल रहे हैं, वो जो दो दोस्त सपोज मान लीजिए वो होटल के स्टाफ है, वो लोग क्या कर रहे हैं, we need to work out the sitting arrangement, यानी कि ये जब ये पार्टी जब चले जाएंगे या फिर ये लोग जब चले जाएंगे, we need to work out, यानी कि हमको ये प्रॉब्लम सॉल्व करना है about the sitting arrangement for the upcoming marriage ceremony. यानी कि अपकमिंग मैरिज सेरेमनी जो है हमें क्या करना है, हमारा जो सिटिंग अरेंजमेंट जल्दी जल्दी करना है, क्योंकि सुबह एक और एक मैरिज पार्टी का फंक्शन है। ठीक है, आई होप आप लोग को ये समझ में आ गया। वर्कआउट बहुत ही सिंपल है, मैं थोड़ा आपको डिफिकल्ट एग्जांपल देख के आपको शायद डिफिकल्ट लग रहा है, आप लोग इसे अच्छे से देख सकते हैं। ये बहुत आसान Phrasal Verb है। ठीक है, आई होप आप लोग को ये समझ में आ गया होगा। तो फिर हमारा नेक्स्ट Phrasal Verb क्या है, कॉल ऑन। ठीक है, क्या है, call on, that means go and visit a person, यानी कि किसी व्यक्ति से मिलने के लिए जाना, यानी कि आप कॉल ऑन कर रहे हो, यानी कि आप किसी आदमी से मिलने के लिए उसके घर जा रहे हो। यानी कि कॉल आउट में बताया था, कॉल आउट का मतलब क्या है, आप किसी के घर जा रहे हो या फिर किसी प्लेस को जा रहे हो किससे मिलने के लिए। कॉल ऑन क्या है, आप किसी पर्सन को मिलने जा रहे हो। जब पर्सन के लिए जाओगे ऑन लगेगा, जब किसी प्लेस के लिए जाओगे एट लगेगा। ठीक है, तो फिर हम लोग एग्जाम्पल देख लेते हैं। The president paid, the president of India हम लोग लिख सकते हैं, the president of India paid a courtesy call on the queen of Britain. यानी कि ये क्या कर रही है, प्रेसिडेंट ऑफ इंडिया थी, मुझे ये पिक्चर मिला इंटरनेट से, मैंने इसमें डाल दिया लेक्चर में। यहाँ पे प्रेसिडेंट ऑफ इंडिया हमारा प्रीवियस थी, ये ब्रिटेन के रानी से क्या कर रही है, ये कॉर्टेसी कॉल दे रही है, कॉल ऑन कर रही है, यानी कि ये उनके उनसे जाके मिल रही है, यानी कि विजिट कर रही है। ठीक है, ये उनसे जाके विजिट कर रही है या फिर मिल रही है। ठीक है, आई होप आप लोग को ये भी समझ में आ गया होगा। आर्ट जब लगेगा आप किसी प्लेस को जा रहे हो किससे मिलने, ऑन लगेगा तो फिर आप लोग किसी आदमी से या फिर किसी आपके दोस्त से मिलने के लिए जा रहे हो, उस जगह पे इसी चीज़ का यूज होगा। ठीक है, तो फिर हमारा नेक्स्ट Phrasal Verb क्या है, ब्रेक थ्रू। ठीक है, यानी कि टू डिस्कवर ए सीक्रेट या फिर ए मेजर सक्सेस। क्या है, मेजर सक्सेस, यानी कि आप कुछ अच्छा, बहुत अच्छा अचीवमेंट करते कर रहे हो, करते होंगे तो हम लोग उस जगह पे ब्रेक थ्रू का यूज़ कर सकते हैं, ठीक है। यानी कि रहस्य की खोज करना या फिर मेजर सक्सेस पाना। Chandigarh police got a breakthrough in recent murder case, यानी कि चंडीगढ़ पुलिस से ये लोग हैं, यहाँ पर क्या किया, ये जो कल्प्रिट है इनको इन लोगों ने पकड़ा है। ये क्या है, एक मेजर ब्रेक थ्रू हो सकता है या फिर एक डिस्कवर सीक्रेट हो सकता है, यानी कि दोनों चीज़ में ये यूज हो सकता है। यानी कि ये लोग ये सीक्रेट थे, कौन मारा था कौन नहीं मारा था किसी को पता नहीं था, ये अचीवमेंट कर लिया, यानी कि ये लोग, ये जो चंडीगढ़ पुलिस क्या है कि एक मेजर सक्सेस उनको मिला है, ठीक है। आई होप आप लोग को ये समझ में आ गया होगा। तो फिर हमारा नेक्स्ट Phrasal Verb क्या है, सेट असाइड, यानी कि ईयर मार्क करके रखना, यानी कि अलग रखना एक चीज़ को। अगर आपके पास 100 रुपया है, आपके सैलरी, आपके सैलरी 40,000 है, सपोज मान लीजिए आप लोग 5,000 हर महीना ईयर मार्क करके, यानी कि अलग रखते हो, किस लिए, आपका, आपका सेविंग के लिए, आपके सेविंग के लिए आप क्या करते हो, 5000 ईयर मार्क के या फिर सेट असाइड करके रखते हो, ठीक है। और स्ट्राइक डाउन भी होगा, ये दोनों एग्जाम्पल मैं दे दूंगा। The verdict was set aside by the high court, यानी कि जो लोअर कोर्ट ने जो वर्डिक्ट दिया था हाई कोर्ट ने उसको सेट असाइड कर दिया, यानी कि उसको स्ट्राइक डाउन कर दिया, यानी कि उसको रिजेक्ट कर दिया। हम लोग क्या लिख सकते हैं, रिजेक्ट, स्ट्राइक डाउन मतलब रिजेक्ट कर दिया या फिर सेट असाइड कर दिया, ठीक है। आई होप आपको ये पहला एग्जाम्पल समझ में आ गया होगा। सेकंड एग्जाम्पल क्या है, the bank set aside two million dollar to cover bad debts from NPA, यानी कि बैंक क्या किए, बैंक 2 मिलियन डॉलर रखा है, किस लिए रखा है, वो अगर उसको जो एनपीए होगा या फिर बैड लोन होगा वो उस पर जाके उस चीज़ को इन्वेस्ट करेगा, ठीक है। जैसे कि आप लोग देख सकते हैं, ये, ये एक पर्सन क्या करे, ये प्लानिंग बनाया है टूर करने के लिए, अपने वैकेशन के लिए, ये अलग पैसा सेट असाइड या ईयर मार्क करके रख रहा है, ठीक है। आई होप आप लोग को ये तीनों एग्जाम्पल से समझ में आ गया होगा। तो फिर हम लोग नेक्स्ट Phrasal Verb की तरफ चलते हैं। नेक्स्ट Phrasal Verb हमारा क्या है, सिट बैक, यानी कि रिलैक्स करना या फिर आराम करना। एग्जाम्पल देख लीजिए, do not just sit back and let it happen, instead of this try to make it happen, यानी कि आप लोग, आप सिर्फ मत सो जाइए, यानी कि आप रिलैक्स मत कीजिए, ये मत सोचिए मैं सो जाऊंगा धीरे धीरे मेरे भाग में जो होगा या फिर मेरे डेस्टिनी में जो होगा वो मेरे साथ हो जाएगा। उससे ज़्यादा आप लोग क्या कीजिए, इंस्टेड ऑफ दिस आप लोग, आप क्या कीजिए, उसे ट्राई कीजिए कैसे उसे हैपन किया जाए, यानी कि आप डिपेंड मत कीजिए आपके डेस्टिनी के ऊपर, वो अपने आप होगा, आप कोशिश कीजिए अपने साइड से ताकि वो चीज़ इफेक्टिव या फिर वर्कआउट हो जाए, ठीक है। आई होप आप लोग को ये समझ में आ गया होगा। तो फिर हम लोग नेक्स्ट Phrasal Verb की तरफ चलते हैं। नेक्स्ट Phrasal Verb हमारा क्या है, फॉल फ्लैट। क्या है, फॉल फ्लैट। फ्लैट मतलब ऐसा फ्लैट, फॉल फ्लैट हो जाता है, that means fail to produce any impact, यानी कि उसका कुछ इंपैक्ट नहीं पड़ रहा है, दैट मीन्स कोई प्रभाव नहीं है। आप लोग इस एग्जाम्पल और picture के माध्यम से पूरा क्लियर हो जाओगे। The party will fall flat without its president, यानी कि पार्टी अगर बीजेपी में हम लोग मान सकते हैं रिसेंट सिनेरियो, बीजेपी, बीजेपी जो पार्टी है अगर ये दोनों लोग छोड़ के चले जाए या फिर ये लोग दोनों ना ही रहे तो बीजेपी का हाल क्या होगा, वो फ्लैट हो जाएगा।
ये मेरा मानना है, this is my point of view, आप लोग इसे गलत मत लीजिएगा, ये सिर्फ पढ़ाई के लिए मैं इसे यूज़ किया हूँ। आप लोग इसी, आप लोग इस जो मैं पढ़ा रहा हूँ आप लोग इसका गलत मतलब कुछ भी मत निकालिएगा। कोई पार्टी आइडियोलॉजी को मैं सपोर्ट नहीं करता हूँ, जो वो जिसको मैं सपोर्ट करता हूँ वो मेरे पास है, मैं आप लोग को शेयर नहीं करना चाहता हूँ, मगर ये जो यूज कर रहा हूँ ये सिर्फ पढ़ाई के पर्पज से यूज कर रहा हूँ, ठीक है। फॉल फ्लैट मीन्स यानी कि प्रोड्यूस नो इम्पैक्ट, यानी कि उसका कोई इम्पैक्ट ही नहीं पड़ रहा है। The party will fall flat without its president, अगर ये लोग नहीं रहेंगे पार्टी का इम्पैक्ट क्या रहेगा, इम्पैक्ट जीरो हो जाएगा, यानी कि पार्टी शायद आगे बढ़ ही ना सके, ठीक है। तो फिर हम लोग नेक्स्ट Phrasal Verb के तरफ चलते हैं। मेकअप फॉर यानी कि डेफिशिएंसी, यानी कि आप जो काम मतलब डेफिशिएंसी किए हो आप उसको क्या कर रहे हो, कंपनसेट कर रहे हो, यानी कि क्या कर रहे हो, इस सॉरी इसे, इसे इग्नोर कीजिए, कंपनसेट कर रहे हो यानी कि आप जो गलत काम किए हो आप उसके, आप उसके लिए कंपनसेट कर रहे हो। कंपनसेट का मतलब क्या है, सपोज मान लीजिए आप एक बैंक से लोन लिए हो, आप अगर पैसा ठीक टाइम पे नहीं देते हो तो बैंक क्या करते हैं, आपको चेक बाउंस करवाता है या फिर आपसे ज़्यादा पैसा लेता है या फिर ज़्यादा इंटरेस्ट ले जाता है। क्या करता है, ज़्यादा इंटरेस्ट लेता है। हम लोग क्या कर रहे हैं, लोग वो आदमी क्या कर रहा होगा, वो कंपेंसेट कर रहा होगा अपने जो, अपने जो लोन डिफॉल्ट किया है उसके लिए वो कंपेंसेट कर रहा होगा, ठीक है। यानी कि pay increases will not always make up for poor working condition, यानी कि आप एक कंपनी क्या करेगा, पुअर वर्किंग कंडीशन दे रहा है, मतलब लोगों को बहुत डिफिकल्टीज काम दे रहा है, उनके हेल्थ के लिए हजार्ड है, यानी कि यहाँ पे काम करना हेल्थ में, हेल्थ के लिए हजार्ड है, मगर उनका पैसा बढ़ाया दिया जा रहा है, यानी कि सिर्फ पैसे से क्या आप मतलब आदमी को खरीद सकते हो, वो चीज़ यही बताया जा रहा है। यानी कि सिर्फ पैसा इंक्रीज करने से कुछ नहीं होगा, पैसा इंक्रीज करके आप कंपनसेट नहीं कर सकते हो, आप जो हमारे हेल्थ के साथ खेल रहे हो, यानी कि आप, आप लोग हमारे जो हेल्थ को हजार्ड में डाल रहे हो उससे पैसा देख के उससे छुटकारा नहीं पा सकते हो। ये सेंटेंस बोल रहे हैं, आप लोग इस picture के माध्यम से इसे लिंक अप कर सकते हैं, ठीक है। तो फिर हम लोग नेक्स्ट Phrasal Verb के तरफ चलते हैं। नेक्स्ट Phrasal Verb हमारा क्या है, do for, यानी कि सर्व द पर्पस, यानी कि उद्देश्य पूरा करना, यानी कि this course will do for any one day exam, यानी कि मैं जो अभी पढ़ा रहा हूँ Phrasal Verb या फिर जो, जो कुछ पढ़ा रहा हूँ, मुझे गारंटी है, मैं अपने साइड से गारंटी देता हूँ, मैं ये सब पढ़ के अच्छा मार्क लाया हूँ। इस बार भी मेरा प्रीलिम्स में 50 से 50 आया है, प्रीलिम्स में 50 आउट ऑफ 50, 50 आउट ऑफ 50 इंग्लिश में आया है मेरा। मैं ये सब पढ़ा हूँ, इससे ज़्यादा पढ़ा हूँ। मैं जो बोल रहा हूँ, मैं जो एनालिसिस किया हूँ, चार बार, तीन चार बार एग्जाम दिया हूँ, मैं जो एनालिसिस कर रहा हूँ, मैं जितना भी पढ़ा रहा हूँ वो इनफ है किसी भी वन डे एग्जाम के लिए इंग्लिश के वजह से, ठीक है। स्पेशली एसएससी के लिए मैं, यानी कि do for यानी कि सर्व फॉर द पर्पज, यानी कि आप जो कर रहे हो, सपोज मान लीजिए आप अगर एमबी पब्लिकेशन का, आप अगर एमबी पब्लिकेशन प्रीवियस ईयर बुक लगाते हो, आपको 180 रखने में से कोई रोक नहीं सकता। मैं चैलेंज देता हूँ आप लोग, अगर आप लोग इसे कंप्लीट कर लिए, मगर ये सब थोड़ा-थोड़ा आपको एडिशनल करना पड़ेगा अगर आपको 190 प्लस करना है, नहीं तो आप लोग शायद हो सकता है 180, नहीं तो 170 तो आराम से ला सकते हो, ठीक है। यानी कि this course will do for any one day exam. अगर आपको ये एग्जाम्पल अच्छा नहीं लग रहा है तो आप लोग किसी और एग्जाम्पल अपने साइड से लगा दीजिएगा, ठीक है। तो फिर हम लोग नेक्स्ट Phrasal Verb की तरफ चलते हैं। कैरी ऑन यानी कि कंटिन्यू, ये तो बहुत आसान है, आपको लोगों को सबको पता होगा, यानी कि बनाए रखना। You will finish up dead if you carry on drinking like this, यानी कि तुम मर जाओगे अगर ऐसे जो आज के ज़माने पे जो शराब पीते हो, अगर इसी तरह शराब कंटिन्यू पीना कंटिन्यू करोगे तो तुम्हारा मरना तो तय है बाबू, ठीक है। यहाँ पर क्या कर रहा है ये आदमी, अगर ऐसे शराब या गुटखा वुटखा खाएगा तो इसका मरना तय है या फिर तय है, ठीक है। तो फिर हम लोग आज के सेशन का लास्ट Phrasal Verb अच्छे से देख लेते हैं। लास्ट Phrasal Verb हमारा क्या, कट डाउन, यानी कि रिड्यूस कर रहे हो, यानी कि आपका बेली को कट कर रहे हो, यानी कि रिड्यूस कर रहे हो, यानी कि कम करना, यानी कि cut down on fatty foods and alcohol if you want to lose weight, यानी कि अगर आप वेट लूज करना चाहते हो आप लोग को क्या कट डाउन या रिड्यूस करना पड़ेगा, फैटी फूड को रिड्यूस करना पड़ेगा, साथ साथ अल्कोहल को भी कट डाउन करना पड़ेगा, यानी कि अल्को आपको अल्कोहल का जो इंटेक कर रहे हो उसको रिड्यूस करना पड़ेगा, साथ ही साथ आप फैटी फूड का भी रिड्यूस करना पड़ेगा, ठीक है। आई होप आप लोगों को ये सब अच्छे से समझ में आ गया होगा। तो फिर आज के लिए इतना ही Phrasal Verb था। आई होप आप लोगों को आज का सेशन बहुत अच्छा लगा होगा, साथ ही साथ सेशन 1 और सेशन 2 या फिर लेक्चर 1 और लेक्चर 2 भी आप लोग को अच्छा लगा होगा। अगर आप लोग को मेरा काम अच्छा लग रहा है, आप लग रहा है मैं जो पढ़ा रहा हूँ आपके लिए रिलेवेंट है, तो आप लोग कमेंट सेक्शन में आके इसके बारे में बता सकते हैं। तो फिर चलिए मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए घर में रहिए, स्वस्थ रहिए और पढ़ते रहिए। धन्यवाद।